नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
ईडी के विरुद्ध हाई कोर्ट पहुंचे Cm Hemant, चौथे समन पर भी शनिवार को नहीं होंगे पेश। जमीन घोटाले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच कर रही ईडी ने शनिवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पूछताछ के लिए बुलाया है। ईडी की तरफ से उन्हें भेजा गया यह चौथा समन है। बता दें, पिछले तीन समन पर मुख्यमंत्री पूछताछ के लिए उपस्थित नहीं हुए थे। इस चौथे समन पर भी वे ईडी कार्यालय नहीं जाएंगे। ईडी कार्यालय जाने से पहले मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हाई कोर्ट पहुंच गए। इस दौरान उन्होंने ईडी के समन को हाई कोर्ट में चुनौती दी है। उन्होंने शुक्रवार को याचिका दायर कर हाई कोर्ट से इस मामले में हस्तक्षेप करने व कार्रवाई पर रोक लगाने का आग्रह किया है। बता दें, मुख्यमंत्री की याचिका की कॉपी ईडी कार्यालय को भेज दी गई है। ऐसे में अब यह तय हो गया है कि मुख्यमंत्री शनिवार को ईडी कार्यालय नहीं जाएंगे। जानकारी के मुताबिक पहले शुक्रवार को ही याचिका दायर किया जाना था, लेकिन हाई कोर्ट के जस्टिस केपी देव के निधन के कारण अवकाश घोषित कर दिया गया। इस वजह से मुख्यमंत्री की तरफ से याचिका दायर नहीं की जा सकी। इससे पहले मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ईडी के समन को चुनौती दी थी, वह इसके विरोध सुप्रीम कोर्ट का रुख किया था। Jharkhand में कर्मा पर्व पर सोमवार को रहेगी छुट्टी। Jharkhand का प्रकृति पर्व कर्मा सोमवार को मनाया जाएगा। इसके मद्देनजर प्रशासक अमित कुमार ने निगम क्षेत्र के प्रमुख कर्मा पूजा स्थल सहजाद चौक, हाथमा बस्ती एवं करमटोली चौक में साफ सफाई एवं निगम स्तर से उपलब्ध कराई जा रही व्यवस्थाओं का निरीक्षण किया है। वहीं राज्य सरकार ने सोमवार को कर्मा पूजा का अवकाश घोषित किया है। पूर्व में अवकाश का निर्धारण रविवार को किया गया था। रामदयाल मुंडा जनजातीय शोध संस्था ने सोमवार को कर्मा पर्व मनाने की घोषणा की है। इसे ध्यान में रखते हुए सोमवार को सरकारी अवकाश घोषित किया गया। शुक्रवार को कार्मिक विभाग ने इस संबंध में आधिकारिक अधिसूचना जारी कर दी है। प्रशांत अमित कुमार के निरीक्षण क्रम में उन्होंने संबंधित पदाधिकारी एवं टीम को निर्देश दिए हैं कि कर्मा पूजा के पूर्व सभी अखाड़ा की प्रतिदिन पूर्ण सफाई कराई जाए एवं ब्लीचिंग व चूने का छिड़काव कराया जाए। डॉक्टरों की हड़ताल खत्म, मेडिकल प्रोटेक्शन बिल लागू करने की मांग। जमशेदपुर के एमजीएम अस्पताल में डॉक्टर से मारपीट के विरोध में घोषित हड़ताल को डॉक्टरों ने वापस ले लिया है। डॉक्टर के साथ परिजनों के द्वारा मारपीट किए जाने के विरोध में शुक्रवार को सुबह से सभी अस्पतालों के डॉक्टरों ने ओपीडी सेवा का बहिष्कार कर दिया था। बता दें, आरोपियों की गिरफ्तारी के बाद डॉक्टरों ने अपनी हड़ताल वापस ले ली है। जमशेदपुर के एमजीएम अस्पताल में डॉक्टर के साथ हुई मारपीट के खिलाफ राज्य भर के डॉक्टरों ने शुक्रवार को करीब दो घंटे तक ओपीडी सेवा को ठप रखा। राजधानी Ranchi के रिम्स और सदर अस्पताल में भी करीब दो घंटे तक ओपीडी सेवा ठप रही, जिस वजह से मरीजों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा है। मरीजों की परेशानियों को देखते हुए जमशेदपुर में आरोपी परिजन को पुलिस ने तुरंत ही गिरफ्तार कर लिया। जमशेदपुर आईएमए विंग के डॉक्टरों ने इसकी पुष्टि की है, जिसके बाद राज्य भर के डॉक्टरों ने कार्य बहिष्कार वापस ले लिया है।
डेंगू के बाद जमशेदपुर में अब निपाह का कहर। डेंगू के बाद अब शहर में निपाह वायरस का खतरा मंडराने लगा है। राज्य स्वास्थ्य विभाग ने पूर्वी सिंहभूम जिले को अलर्ट भेजा है। जिला सर्विलांस विभाग ने इसे गंभीरता से लेते हुए टाटा जू, वन विभाग और पशु विभाग तथा सभी निजी व सरकारी अस्पतालों को भी पत्र भेजा है। इसमें कहा गया है कि जमशेदपुर में संक्रमण फैलने का खतरा अधिक रहता है। ऐसे में सभी को सावधान होने की जरूरत है ताकि वायरस को पनपने से रोका जा सके। बता दें, केरल में निपाह वायरस के कई मामले सामने आ चुके हैं। टाटा जू और वन विभाग में चमगादड़ों की संख्या अधिक है। उसके आसपास पर्यटकों को नहीं जाने की सलाह दी गई। सुअर से भी यह बीमारी फैल सकती है। जिला सर्विलांस विभाग ने जिन अस्पतालों को पत्र भेजा है उनमें Mahatma Gandhi memorial medical college शामिल है। अब एक पंजीयन से Jharkhand में कहीं भी मैट्रिक इंटर की परीक्षा दे सकेंगे विद्यार्थी। Jharkhand में अब एक ही पंजीयन के आधार पर विद्यार्थी कहीं भी मैट्रिक इंटर की परीक्षा दे सकेंगे। यह व्यवस्था विद्यार्थी के माता-पिता के स्थानांतरण की स्थिति में ही लागू होगी। इसके अलावा एक पंजीयन के आधार पर अब विद्यार्थी अधिकतम तीन वर्ष परीक्षा में शामिल हो सकेंगे। इसके बाद विद्यार्थियों को नए सिरे पंजीयन कराना होगा। वर्तमान में तीन वर्ष के बाद भी पंजीयन को आगे बढ़ाने का प्रावधान था। व्यावसायिक परीक्षा में पूर्व का प्रावधान जारी रहेगा। यह निर्णय गुरुवार को Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक की बैठक में लिया गया। बोर्ड ने जैक में आईटी सेल के गठन के प्रस्ताव को स्वीकृति दे दी है। मैट्रिक इंटर के परीक्षार्थियों का इम्प्रूवमेंट परीक्षा अब चालू वर्ष में ही संपूरक परीक्षा के साथ ली जाएगी। वर्तमान में एक वर्ष बाद ली जाती थी। जेजेएमपी के सब जोनल कमांडर कमलेश ने किया सरेंडर। उग्रवादी संगठन जेजेएमपी के सब जोनल कमांडर कमलेश सिंह उर्फ मुकेश उर्फ नाना ने शुक्रवार को एसपी अंजनी अंजन व सीआरपीएफ के कमांडेंट वेद प्रकाश त्रिपाठी के समक्ष सरेंडर कर दिया है। एसपी अंजनी अंजन ने जानकारी दी है कि नक्सली कमलेश सिंह भाकपा माओवादी से जेजेएमपी में शामिल हुआ था। वर्ष 2013 में उसे सब जोनल कमांडर का दायित्व सौंपा गया था। बरेसांड थाने में उसके खिलाफ एक मामला दर्ज है। बता दें 2011 में लातेहार के मनका थाना क्षेत्र के डोंकी, वहीं 2012 में पलामू जिले के सतबरवा थाना क्षेत्र के माना सातु जंगल और 14 में लातेहार जिले के बेंदी जंगल एवं 2020 में बारेसांडा थाना क्षेत्र के पहाड़ कोंचा में हुए मुठभेड़ में वह शामिल रहा था। Jharkhand में भारी बारिश से कई पुल पुलिया ध्वस्त। Jharkhand में पिछले 48 घंटे से रुक रुक कर हो रही बारिश से सूबे की सभी पहाड़ी नदियां और नाले उफान गए हैं। बारिश से जहां किसानों ने राहत की सांस ली है, वहीं इससे कई जिलों में तबाही भी मची हुई है।
राज्य में एक पुल एवं पुलिया और चार जिलों में सड़कें टूट गई है। पुल पुलिया टूटने के कारण कई गांवों का संपर्क प्रखंड मुख्यालय से टूट गया है। दूसरी तरफ सड़कों के क्षतिग्रस्त होने के कारण उन पर आवागमन भी ठप हो गया है। लगातार बारिश से कोडरमा के चंदवारा प्रखंड स्थित कांको पंचायत के गवनपुर और गरायडीह के बीच दूधी नदी के गोसाई नाला पर बना पुल शुक्रवार सुबह ध्वस्त हो गया। करीब 27 साल पहले 22 लाख की लागत से इसका निर्माण कराया गया था। हजारीबाग फैक्ट्री में विस्फोट से दो लोगों की मौत। हजारीबाग शहर से सटे कटमदाग के डामोडीह स्थित कुमार मेटल वर्क्स नामक फैक्ट्री में शुक्रवार दोपहर विस्फोट हो गया। इसमें दो मजदूर रंजीत ठाकुर और सूरजदेव ठाकुर की मौत हो गई। रंजीत गया के कोच थाना क्षेत्र के डेहुंडी और सूरजदेव गया के मिठापुर के रहने वाले थे। जानकारी के अनुसार रंजीत और सूरजदेव भट्टी में एल्युमिनियम गला रहे थे। इसी बीच तेज धमाका हुआ। लोग कुछ समझ पाते तब तक चारों ओर मलबा फैल गया। दोनों मजदूरों की मौके पर ही मौत हो गई। पुलिस ने बताया है कि धमाका इतना जबरदस्त था कि पूरा इलाका दहल गया। आठवीं बोर्ड की विशेष परीक्षा में अठहत्तर सौ परीक्षार्थी सफल। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने आठवीं बोर्ड की विशेष परीक्षा का परिणाम शुक्रवार को जारी कर दिया है। परीक्षा में करीब पंद्रह हजार छात्र छात्राएं शामिल हुए थे। इनमें से सात हजार आठ सौ परीक्षार्थी सफल हुए हैं। इंदिरा गांधी आवासीय विद्यालय हजारीबाग और नेतरहाट आवासीय विद्यालय की तर्ज पर चाईबासा dumka में चल रहे आवासीय विद्यालयों के लिए हुई प्रवेश परीक्षा का परिणाम भी जारी कर दिया गया। बता दें, छठी क्लास के लिए प्रवेश परीक्षा ली गई थी। इसमें सौ सीटों के लिए अभ्यर्थियों का चयन किया गया। आठवीं में सफल परीक्षार्थी अब हाई स्कूल में नौवीं क्लास में नामांकन ले सकेंगे। होमगार्ड जवानों को पुलिसकर्मियों के समान वेतन मिलने का रास्ता साफ। राज्य के होमगार्ड जवानों को पुलिसकर्मियों के समान वेतन और अन्य सुविधा देने का रास्ता साफ हो गया है। पुलिसकर्मियों के समान वेतन देने के Jharkhand हाईकोर्ट के आदेश के खिलाफ सरकार की याचिका शुक्रवार को हाईकोर्ट ने खारिज कर दी है। जस्टिस जेके माहेश्वरी और जस्टिस केवी विश्वनाथन की अदालत ने सरकार की एसएलपी खारिज की है। हाईकोर्ट की खंडपीठ ने इसी साल 12 जनवरी को राज्य सरकार को होमगार्ड के जवानों को पुलिसकर्मियों के समान वेतन और अन्य भत्ता का लाभ देने को कहा था। हाईकोर्ट ने कहा था कि जब होमगार्ड के जवान थाने में पुलिसकर्मियों के साथ उसी तरह का काम करते हैं तो उन्हें भी पुलिसकर्मियों की तरह सुविधा मिलनी चाहिए। हाईकोर्ट ने तीन माह के अंदर सरकार को आदेश का पालन करने का निर्देश दिया था। बता दें, सरकार ने हाईकोर्ट के आदेश के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी दायर कर हाई कोर्ट के आदेश को गलत बताया था। सुनवाई के बाद सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकार की याचिका खारिज कर दी है।
बिजली कर्मियों की हड़ताल स्थगित। Jharkhand पावर वर्कर्स यूनियन ने अनिश्चितकालीन हड़ताल को वापस ले लिया है। Jharkhand ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड प्रबंधन और यूनियन के बीच हुई समझौते के बाद हड़ताल स्थगित की गई। दोनों के बीच हुई बैठक में प्रबंधन ने यूनियन की 18 सूत्री मांगों पर अपनी सहमति दे दी है। यूनियन के अध्यक्ष आशीष कुमार ने बताया है कि लगभग सभी मांग प्रक्रिया में है और जल्द ही पूरा करने का आश्वासन दिया गया है। न्यू डिजिनेशन मैपिंग की प्रक्रिया अंतिम स्थिति में है। 45 दिनों के अंदर कमेटी रिपोर्ट दे देगी, साथ ही आगे की प्रक्रिया पूर्ण कर ली जाएगी। देवघर में छियासठ पदों के लिए होगा पंचायत उपचुनाव। पूरे देवघर जिले में वार्ड सदस्य के छियासठ पदों पर पंचायत उपचुनाव होगा। राज्य निर्वाचन आयोग के निर्देश पर पंचायत उपचुनाव की तैयारी पूरी हो गई है। पंचायती राज कार्यालय द्वारा छियासठ वार्डों में वार्डवार वोटर लिस्ट तैयार करने का निर्देश दिया गया। साथ ही वार्डवार मतदान केंद्र की भी सूची मांगी गई है। एक महीने के अंदर वोटर लिस्ट तैयार कर लिए जाएंगे। बता दें, दिसंबर में पंचायत उपचुनाव की संभावना है। राज्य निर्वाचन आयोग ने 31 मई तक पंचायत में रिक्त पड़े पद पर चुनाव कराने के निर्देश दिए हैं। धन्यवाद।